बस्तर जिरे में 15 नवंबर से आरक्षक पत के लिए पुलिस भरती निकलने वाली है इसके लिए अभ्यरती जी तोड़ महनत कर रहे हैं लेकिन ऐसे भी कुछ लोग हैं जो भरती करने के नाम पैसे ठग लेते हैं ऐसे मामलों को लेकर बस्तर एसपी के द्वारा सोशल मीडिया पर वीडियो भी जारी क्या गया है इसमें किसी भी भरती के नाम पर पैसे न देने की बात कही गई है बस्तर एसपी शलप सिर्हा ने बताया कि भरती प्रक्रिया पूरी तरह से पारदर्शिता है इसमें किसी भी तरह से कोई धांदली नहीं किया सकती है ये लोग अभ्यरत की जमापुंजी को ले लेंगे इसके अलावा फिजिकल से लेकर परिक्षा के दौरान मिलने वाले सभी अंक को कंप्यूटर में अंकित किया जाता है अगर कोई भी व्यक्ति नौक्री लगाने के नाम पर पैसा मांगता है तो ततकाल इसकी सूचना पास के थाने या फिर बस् जो अभी हाली में पुलिस की जो भरतियां होने वाली है उसके लिए तैयारी कर रहे हैं 15 नवंबर के आसपास से हमारे जगदलपुर में भरतियों के प्रक्रिया चालू होगी और काफी सारे अभियर्थी इसके लिए फॉर्म भर चुके हैं और वो मुझे उमीद है कि प्रक्रिया है यह पूरी तरह से फेर है इसमें किसी भी धांदले की कोई गुझाइश नहीं है कोई भी आपसे अगर ऐसा अप्रोच करता है आपको यह कहता है कि पैसे ले करके वो आपकी नौकरी लगा देंगे आपको आरक्षक बनवा देंगे तो उनके जहांसे में बिल रहे कोई भी अगर आपको अप्रोच करता है तो हमारे पास आ करके आप शिकायत दर्ज करा सकते हैं हम उन पर तुरित कारवाई करेंगे मैं सबको यही बताना चाहूंगा कि जो पुलिस के भरती प्रक्रिया होती है जिसमें फिजिकल और उसके बाद रिटन होता है यह परफॉर्मेंस को रिकॉर्ड किया जाता है जो कि जिसमें की human intervention, manual intervention की कोई भी जगा नहीं है तो आप पूरी तरीके से निश्चिन्थ हो करके अच्छे से अपनी त्यारी करिए और किसी के भी जहांसे में ना आएं कोई भी आपसे वादा करता है कोई भी आपको कितनी भी पूची पहुच की बात बताता है आप समझ जाईए कि ये जूट बोल रहे हैं ऐसे किसी भी धांदली की इस पूरे प्रक्रिया में गुंजाइश नहीं है अच्छे से त्यारे करिए और